नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Bhanu भार्गव और आप देख रहे हैं GK with Bhanu चैनल। साथियों, आज की वीडियो में हम जानेंगे जहां पाँचवीं 8वीं की परीक्षा बोर्ड पैटर्न पर होना है और इन परीक्षाओं की जो परीक्षा के दिन क्या-क्या तैयारियां करना है, तो उससे रिलेटेड हम परीक्षा से संबंधित संपूर्ण जानकारी जानेंगे इस वीडियो के अंतर्गत। आप इसी प्रकार से प्रतिदिन शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथियों, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए। चलिए अब हम इस खबर को जानते हैं। कपड़े के थैले के ऊपर लिखी जाने वाली जो जानकारी है उसे देखते हैं। जैसे कि 5वीं के लिए सफ़ेद रंग के कपड़े की थैली, वहीं 8वीं के लिए पीले रंग के कपड़े की थैली का उपयोग किया जाना है। साथ में इस थैले पर किस प्रकार से जानकारी लिखी जाना है, तो सबसे पहले लिखना है परीक्षा केंद्र का नाम, परीक्षा केंद्र क्रमांक, कक्षा, परीक्षा का विषय, परीक्षा का दिनांक लिखना है, परीक्षा जो केंद्र पर दर्ज कुल विद्यार्थियों की संख्या लिखना है, उपस्थित विद्यार्थियों की संख्या लिखना है, अनुपस्थित विद्यार्थियों की संख्या लिखना है और अनुपस्थित क्रमांक। साथियों, जैसा कि यहाँ पर आप 5वीं का जो सफ़ेद रंग के कपड़े पर जानकारी लिखोगे तो उन सभी छात्रों की जानकारी लिखना है। वहीं परीक्षा केंद्र पर 8वीं का अगर आप पीले कलर के थैले पर लिख रहे हैं तो ये अब 8वीं के सभी छात्रों के लिखना है और केंद्र अध्यक्ष के हस्ताक्षर होंगे। अन्य महत्वपूर्ण जानकारी में डॉकेट के 3 प्रति में तैयार किया जावे, एक प्रति थैले के अंदर रखी जाएगी, एक प्रति जन शिक्षा केंद्र पर जमा की जाएगी और एक प्रति पर पावती प्राप्त करके रखें। थैली के अंदर रखी जाने वाली कॉपियाँ जो रहेंगी वह 30-30 के बंडल बना करके कवर स्लिप बना करके रखी जाएगी। तो साथियों, जैसे कि आपके जो किसी सेंटर पर अगर सपोज that 5वीं के 40 स्टूडेंट है तो एक डॉकेट बनेगा 30 का और अगले शेष 10 कॉपियाँ उसमें अलग से रखी जाएंगी, यानी दो बंडल एक थैले के अंदर रखे जाएंगे, यानी दो डॉकेट में रखे जाएंगे। अब हम डॉकेट का प्रारूप देखते हैं। साथियों, डॉकेट का प्रारूप इस प्रकार से रहेगा। इसे आपको 3 प्रति में बना करके रखना है और जैसा कि बताया गया है कि ये डॉकेट किस प्रकार से रखना है। परीक्षा केंद्र का नाम रहेगा और दिनांक रहेगी, परीक्षा केंद्र का विषय रहेगा, कक्षा किस कक्षा का बनाया आपने डॉकेट, 5वीं या 8वीं का। इसका प्रारूप में सरल क्रमांक, रोल नंबर कहाँ से कहाँ तक, रोल नंबर, रोल नंबर से तक और दर्ज उपस्थित छात्र, अनुपस्थित छात्र, अनुपस्थित के रोल नंबर और भेजी गई उत्तर पुस्तिकाओं की संख्या। ये एक डॉकेट है। डॉकेट का प्रारूप सेम इस प्रकार से 3 प्रारूप है में यह जानकारी रहना है। साथ में कवर स्लिप का जो प्रारूप है वो इस प्रकार से रहेगा। परीक्षा केंद्र का नाम, बंडल क्रमांक, विषय, जो <clears throat> दर्ज छात्रों की संख्या, कुल छात्र कहाँ से कहाँ तक, अनुपस्थित के रोल नंबर, ये कवर स्लिप भी आपको 2 प्रतियों में बनाना है। तो साथियों, ये थी एक 5वीं 8वीं की बोर्ड पैटर्न पर आयोजित होने वाली परीक्षाओं से संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी। साथियों, इसी प्रकार के अपडेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने शिक्षा मित्रों के साथ। तो साथियों, मिलते हैं अगले अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मध्य प्रदेश।